Hello friends, welcome to niaimagination.com। सबसे पहले वीडियो को इस तरीके से लाइक करें और उसके बाद सब्सक्राइब बटन पर ज़रूर क्लिक कीजिएगा अगर आपने अभी तक नहीं किया तो। और अगर आप बेल आइकन को क्लिक करेंगे तो आपको मेरी सभी वीडियोस मिल जाएंगे जैसे ही मैं न्यू वीडियो अपलोड करूंगी। और अपने फ्रेंड्स के साथ भी ज़रूर शेयर करते रहिएगा अगर आपको अच्छी लगी है तो।
सो ये है हमारा फ्रंट पैनल जिसमें ये डिज़ाइन है, ये है बैक पैनल, पीछे का हिस्सा, पीछे का पैनल। तो फ्रंट पैनल पे हम कटिंग कैसे करते हैं, हम राउंड लेते हैं पहले तो ऊपर मार्क कर लेंगे आधा इंच क्योंकि सिलाई में जाएगा। उसके बाद हम लेते हैं जितने भी बस्ट है, बस्ट को 12 से डिवाइड करते हैं, 12 से डिवाइड करते हैं। जैसे कि मैं अभी इस वक्त बना रही हूँ 38 इंचेस के लिए, 38 को मैं 12 से डिवाइड करूंगी कैलकुलेटर पे तो आएगा 3.16। 3.16 आएगा। तो हम उससे ज़्यादा कभी भी नहीं लेंगे, हम उससे चाहे कम ले लें, चाहे 3 ले लें, वो चलेगा। 3.1 वैसे यहाँ पे आता है, इससे थोड़ा सा आगे ये वाला है 3.1, ये आ जाता है 3.25। तो हम उससे कम लेंगे थोड़ा तो चलेगा, ज़्यादा कभी भी नहीं लेना। सो हम इस वक्त ले रहे हैं 3.1, इस कॉर्नर से 3.1 नाप लो, बिल्कुल सही नापना है हर जगह से ताकि आपकी सारी निशान सही आए। और इसी कॉर्नर से हर जगह आपको 3.1 नाप के इस इंची टेप को घुमाना है ताकि ये सर्कल सही बन जाए। ऐसे यही खासियत है पहले कॉर्नर वाले नेक की कि आपको ये हमेशा सही लेना है। ये वाला कर्व ये फ्रंट साइड पे ऐसे नापना है। तो ये कर्व तो हमने नाप लिया इस कॉर्नर से क्योंकि आधा इंच ऊपर सिलाई में जाएगा, तो उसके बाद हमने ये वाला कर्व नाप लिया। यह फ्रंट के बाद उसके ऊपर हमने जो डिजाइन डालना है अब यहाँ पर डाल सकते हैं। बैक पैनल पे ऊपर से ही पूरा 1 इंच ले लेंगे इस तरह से, और यहाँ पे कितना लिया था ये 3.1, सो यहाँ पे भी सेम लेना है 3.1। ये पीछे का पैनल का हिस्सा है, इसको आपने ऐसे हल्की सी कर्व शेप में दे देनी है, इसकी ऐसी कर्व शेप दे देनी है। लीजिए हमारे कॉलर वाले गले के लिए तैयारी हो गई है। क्रम पे कटिंग करेंगे जो आगे वाले डिजाइन बनाना है और जो पीछे वाला डिजाइन बनाना है। जैसे कि अभी पहले हम पीछे वाले की कटिंग कर लेते हैं, आगे वाले की इसी के बीच में से निकल जाएगी। पीछे हमने बनाना है डिजाइन, तो उसके लिए हमें पता है ऊपर 1 इंच हम ऑलरेडी काट चुके हैं, सो उसको जितनी भी लेंथ है उसमें से माइनस कर लेना। अगर मेरे को 6 इंच का बनाना है टोटल गला, तो पहले हम नीचे आधा इंच का मार्जिन देंगे जो हमारा बुकरम कटेगी, और उसके बाद टोटल मेरे को 6.5 इंच का गला बनाना था, लेकिन ऊपर हमने 1 इंच पहले ही ले चुके हैं हम, सो उसमें से आधा इंच सिलाई में जाएगा, तो मतलब कि आधा इंच ऊपर पहले ही ले चुके हैं, तो आधा इंच इसको कम कर लो। अब कितना हो गया ये 6 इंच। सो इस तरीके से हमने इसकी मार्किंग ऐसे करी, और इसके ऊपर भी हमें पता है आधा इंच सिलाई में जाएगा।
और अब हम देखेंगे कि हमें डिज़ाइन पीछे वाला कैसा चाहिए। तो मुझे चाहिए, पहले तो हमेशा ऊपर जो सिलाई में जाएगा उसको सीधा ही रखा करो। तो अगर हमें ये यहाँ से 1 इंच खुला चाहिए तो हम ऐसे खुला रख लेंगे, नहीं तो बैंड चाहिए तो बैंड रख लेंगे, वो आपकी इच्छा है। सो इतना आपको खुला चाहिए 1 इंच। उसके बाद हम यहाँ पर डिज़ाइन बनाएंगे कि जैसा डिज़ाइन चाहिए। और इसकी चौड़ाई कितनी होनी चाहिए, टोटल गले कितने पहनते हो, 6 इंच का पहनते हो तो उसको 2 से डिवाइड करो तो यहाँ पे 3 इंच ज़्यादा से ज़्यादा चौड़ाई इसकी होनी चाहिए। तो यहाँ पे जो डिज़ाइन आपको बनाना है इस तरीके से पूरा गोल मटका में बनाना है या इधर से ऐसे लेकर आना है, वो आपकी चॉइस है। तो चाहिए यहाँ से इस तरीके का, तो मैं ऐसा डिज़ाइन यहाँ पे बना रही हूँ। आपको इसकी जगह जो डिज़ाइन चाहिए वो यहाँ पर बना लो, कोई उसकी बात नहीं है। उसके बाद आधा इंच का मार्जिन हर जगह चाहिए। लीजिए आपके पीछे का गला बन गया। आगे वाला गला है उसके लिए ये चीज़ ध्यान रखनी है, जो हमने कटिंग की है कपड़े के ऊपर वो हमने ऊपर से 3 इंच पहले ही कट कर चुके हैं। सो टोटल गला आपको कितना चाहिए, 6 इंच चाहिए, 7 इंच चाहिए, तो उस हिसाब से देख लो। अगर 7 इंच चाहिए तो अब आपको 4 इंच का गला ये वाला आगे का बनाना है। अगर 6 इंच चाहिए तो अब आपको 3 इंच का गला ये वाला बनाना है। अभी मेरे को सिर्फ 6 इंच ही चाहिए तो मैं 3 इंच का गला इसके ऊपर लूँगी, लेंथ वाइज 3 इंच का। तो इस तरीके से आप इसी में से निकल जाएगा। यहाँ से आधा इंच का मार्जिन किसी तरीके से ऐसे छोड़ देंगे और यहाँ से 3 इंच नाप लेती हूँ मैं, ये रहा 3 इंच। और अब आप शेप देंगे तो आगे से ये खुला कितना चाहिए, टोटल 4 इंच खुला चाहिए, तो 4 को 2 से डिवाइड करेंगे तो कितना आएगा, 2 इंच। तो 2 इंच इतना हो गया। अब यहाँ से आपको ये वाली शेप चाहिए जो आप देना चाहते हो, इसकी जगह कोई और देना चाहते हो तो आप कोई और भी दे सकते हो। मैंने ये दरबार वाली शेप देनी है। इसके बाद आधा इंच का मार्जिन छोड़ दीजिए और लीजिए आपका आगे का गला भी निकल आया इसी बुकरम में से। ये हमारे पास 2 गले आ गए हैं। अब इसको जिस कपड़े के ऊपर लगाना है उसके ऊपर ऐसे रख के प्रेस करके आते हैं। अब मैंने इस बुकरम को इसके ऊपर चिपका लिया है और आधा इंच का मार्जिन छोड़ के साइड से कट कर दिया है। और ये थोड़ा सा ध्यान रखिएगा कि ये ऊपर 1 इंच कम से कम एक्स्ट्रा रखिए, क्योंकि यहाँ पे हमने ऐसे गुलाई दी है तो ये कम पड़ सकती है, या फिर आप ये भी कर सकते हो कि 1 इंच बुकरम ये एक्स्ट्रा ले लीजिए, सो आपके लिए सही रहेगा। इसको हम यहाँ पे एग्जैक्टली मैच करके रखेंगे और ये हो सकता है इसके ऊपर जाए। और मैंने यहाँ पे सेंटर पॉइंट निशान लगा दिया था इसका भी और इसका भी, इन दोनों के सेंटर पॉइंट्स को हम मैच करेंगे ऐसे, और यहाँ से भी। अब हम यहाँ पर पिंस लगा रहे हैं। ये कपड़े की गलत साइड है, फ्रंट पैनल की गलत साइड।
अब हम सिलाई मशीन पर जाएंगे और इसको ऊपर तक थोड़ा सा खींचते हुए ऐसे निशान लगा लेते हैं। इसको भी यहाँ पे ऐसे निशान लगा लेते हैं। हर चीज़ चेक करके कि ये सेंटर में ही आए। यहाँ से स्टार्ट हो जाएंगे और इसको यहाँ पे स्टिच करेंगे। ना इस बुकरम के ऊपर स्टिच करना है ना ही इसके ऊपर, बिल्कुल इसके कॉर्नर कॉर्नर पे ऐसे स्टिचिंग करनी है और फिर यहाँ पे ऐसे स्टिचिंग करनी है। जब हम कॉर्नर पे आते हैं तो सुई को ऐसे नीचे रख के फिर ऐसे टर्न करते हैं, हल्का सा मार्जिन छोड़ के अंदर की तरफ फिर हम इसकी कटिंग करेंगे। इस पे छोटे छोटे कट्स लगाएंगे। इसको ऐसे फ्रंट की साइड पे लेके आएंगे ऐसे। और आप चाहें तो ये जैसे पाइपिंग दिख रही है पीछे वाला ये कपड़ा, तो ये बहुत ही प्यारा लगेगा, ऐसे भी रख लीजिए, पाइपिंग को भी आगे रख लीजिए। अब इसके ऊपर ऊपर स्टिच करते हैं, बिल्कुल ये जो कॉर्नर है ना इसके ऊपर ऊपर ऐसे स्टिच करते हैं तो हमारी सिलाई दिखाई भी नहीं देगी और आ भी जाएगी। लीजिए ये गला बहुत ही प्यारा रेडी है। इसकी गलत साइड से देखकर ऐसे इसके अकॉर्डिंग हम इस एक्स्ट्रा क्लोथ को कट कर सकते हैं। हमें इसकी और फिनिशिंग देनी है तो इसको ऐसे टर्न कर देंगे। अगर मान लो मेरी तरह बुकरम कम पड़ गई थी तो ये ऊपर वाले हिस्से को भी इसी रेशो में ऐसे टर्न कर देंगे। और अब आपको भी आइडिया हो गया होगा कि ये वाली बुकरम इससे एक्स्ट्रा लीजिए, 1 या 1.5 इंच एक्स्ट्रा लेंथ में लीजिएगा। अब हमारा ये प्यारा सा गला यहाँ पर वी वाला रेडी है। इसके ऊपर अब हमें सिर्फ कॉलर लगाना है। ऐसे ही हम बैक पैनल लेंगे। यहाँ पे मैंने सेंटर पॉइंट पे निशान लगा दिया है, यहाँ पे भी मैंने सेंटर पॉइंट पे ऐसे सेंटर नॉच लगा दी है। इन दोनों को मैच करते हुए ऐसे मैंने हर जगह पिंस लगा लिए हैं इसको। और अब हम स्टिच करेंगे बिल्कुल यहाँ पर, इस बुकरम पे भी नहीं करना, इस पे भी नहीं करना। सुई कहाँ जानी चाहिए, इस जगह जानी चाहिए। इसको भी थोड़ा सा मार्जिन छोड़ के कट कर दिया है। और अब छोटे छोटे से ऐसे कट्स लगाने जरूरी है, इससे टर्निंग इजीली हो जाती है और सफाई से गला बनता है। ध्यान रहे जो धागा आपने स्टिच किया है वो ना कट जाए। अब इसको फ्रंट की साइड पे ऐसे टर्न करके वैसे ही स्टिच करेंगे। जितनी पाइपिंग आपको बाहर निकालनी है इसको ऐसे बाहर निकाल लो, पत्ती सी हमें चाहिए।
टर्निंग पॉइंट पे सुई को अंदर, इसको ऊपर उठाया, ऐसे टर्न करते हैं। ऐसे टर्न करके हम इसके ऊपर भी स्टिच करेंगे कॉर्नर्स पे। सारा एक्स्ट्रा क्लॉथ अंदर की तरफ डालते हुए। सो ये आपका नेक डिजाइन बन गया है प्यारा सा। अब इनके आर्म होल स्टिच करेंगे। इसके लिए दोनों की सही साइड एक दूसरे की तरफ और आर्म होल को स्टिच करना है हाफ इंच का मार्जिन छोड़ के। हमने ये गला बना लिया है, ये बैक का है, ये फ्रंट का है। अब इसके लिए बुकरम नापनी है तो बुकरम कैसे नापेंगे? आप एक साइड से, किसी भी एक साइड से स्टार्ट हो जाइए। यहाँ से ओपन रखना है बैक साइड से, और यहाँ पे हम चाहते हैं कि ओवरलैप हो, यानी कि जो पीछे का कॉलर है वो एक दूसरे के ओवरलैप होके वहाँ पे एक बटन लगे जिससे कि खोलकर ये आसानी से पहना जा सके। तो उसके लिए हम इसको नापेंगे कि ये तो टोटल है 2 इंच हमने रखा था, तो जैसे कि 1 इंच रखा था, 1 + 1 2 इंच हो गया, ये टोटल 2 इंच है। तो यहाँ पे 3 इंच होना चाहिए तभी वो ओवरलैप हो पाएगा, आधा आधा इंच इस तरीके से ओवरलैप होगा। इसलिए इसको हम आगे टोटल 3 इंच ना मान लेते हैं कि यहाँ पर 3 इंच होना चाहिए कॉलर ओवरलैप होने के लिए। 3 इंच आगे नहीं बढ़ा दिया। उसके बाद हम इसको ऐसे नापेंगे कि ये हमारा कितना आ रहा है, इस तरह से। ये अभी हमारा यहाँ तक आ रहा है 9.5। 9.5 के बाद ये सेंटर वाला पार्ट हमने कितना रखा था, हमने रखा था 4 इंच, 4 इंचेस। ये चीज़ें याद रखनी है कि हमने ये खुला कितना रखा था। band collar बना रहे हैं सो ये हमने 4 इंचेस रखा था। 9.5 में 4 इंच ऐड करोगे तो 13.5 इंच आया, और इसको सही से रखा है, अगर आपने यहाँ पे सही से बिछाया है तो ये बिल्कुल इस हिसाब से ठीक आएगा। अब इसको यहाँ से फिर इसको अच्छे से नाप लेंगे ऐसे करके कि यहाँ लास्ट तक ये कितना आ रहा है, तो हमारा मार्किंग एग्जैक्टली सेम सही आएगी। तो ये आ रहा है 20 इंचेस, 20 इंचेस। तो टोटल हमें 20 इंच का कॉलर चाहिए। मैंने इसको पूरा 20 इंच नापा है। ये 20 का आधा कितना होता है, 10। अब बिल्कुल 10 आया है। अब हमें इसको कटिंग करनी है। इसको कटिंग के लिए मैं चाहती हूँ कि ये होना चाहिए मेरा 0.75 इंच, 1 इंच है ये विड्थ, मुझे चाहिए 0.75 इंच। सो 0.75 इंच पे मैं निशान लगा लूँगी। अगर आपको पूरा 1 इंच चाहिए तो आप 1 इंच का पूरा कॉलर भी ले सकते हो। सो 0.75 इंच पे पूरे पे इस तरीके से आप निशान लगा लेंगे।
और अब यहाँ से तो ये बिल्कुल सीधा ही होता है, लास्ट में आकर मान लीजिए ये इतना है, क्योंकि ये इसमें से ऑलरेडी मैंने एक कॉलर निकाला था तो इसलिए ये ऐसे टेढ़ा ही है, तो ये यहाँ तक आता है। तो इस 0.75 का आधा एग्जैक्टली निशान लगा लोगे तो वो यहाँ पे आएगा। सो इस आधे पे ऐसे हम जाएंगे ऊपर और यहाँ से फिर 0.75 इंच का निशान लगाएंगे इस तरह से। ये यहाँ पे आ रहा है। ये वाला बोट की शेप देते हैं, जैसे मैं हमेशा अपने कॉलर वाली वीडियो में समझाती हूँ। सो ये मैंने ऐसी शेप दे दी यहाँ पर नेक के लिए। सो ये मेरा कॉलर की शेप है। और इसके नीचे मैं बताती हूँ कि यहाँ से ऐसे टेढ़ा भी करना है, तो ये आपका टेढ़ा भी हो गया। थोड़ा ड्राफ्टिंग यहाँ पे समझा देती हूँ, जैसे कि यहाँ पे कॉर्नर पे पहुँचे, ये नीचे वाला पार्ट है, ये ऊपर वाला पार्ट है, ये जितना भी आपने लिया है उसका एग्जैक्टली हाफ कर लेंगे, आधा कर लेंगे। इसको नीचे से ऐसे बॉट की शेप दे देंगे। अब इधर से जितना कॉलर है, जैसे कि 0.75 इंच है तो 0.75 इंच ऊपर चले जाएंगे और ऐसे टेढ़ी शेप दे देंगे और फिर इधर भी ऐसे शेप दे देंगे। तो ये इसको बोलते हैं बोट की शेप। वही शेप हमने यहाँ पर दी है। अब इसकी कटिंग कर लेंगे। जहाँ भी इस नेक डिज़ाइन को बनाना है हमने वहाँ पे इसको प्रेस कर लिया है। अब हमें इसको ऐसे डबल करना होगा, इस तरीके से डबल करना होगा। अब इसको ऐसे डबल करना होगा, ये ध्यान रहे कि इसके हर जगह आधा इंच का मार्जिन ज़रूर आए। और ये वाला पार्ट जो है ये नीचे का पार्ट है, इसका मतलब आपको यहाँ से स्टिच करना है, इधर से ये ऊपर से इधर पे ऐसे ऐसे स्टिच करके और यहाँ पे फिनिश कर लीजिए, नीचे वाला खुला रहेगा।
इधर से स्टार्ट होंगे ऐसे, ये फोल्ड है, ऐसे ही आप इस पे भी छोटे छोटे से कट लगा देंगे, स्पेशली इस कॉर्नर में जहाँ से इसको टर्न करना है, सिर्फ वहीं पे जहाँ पे आपने इसको स्टिच किया था। नीचे से खुली हुई साइड पे अभी कोई कट नहीं लगाना। सो ये आपका आ गया है।
पैनल और फ्रंट पैनल बना लिया है। इसमें हमें लगाना है ये बैंड लगाना है, ये जो सेंटर वाला फ्रंट में बैंड आएगा और बैक तक ban Collar आएगा। सो इसके लिए आपको मेज़र करना होगा इस बैंड का बिल्कुल मिडल पॉइंट, जैसे कि ये मिडल पॉइंट है, हमने यहाँ पर मार्क कर लेना है ऐसे। और आपको पता है ये हमने कितना चौड़ा रखा था, ये ज़्यादा चौड़ा हो गया तब भी फिटिंग अच्छी नहीं आएगी। ये हमने टोटल 4 इंच रखा था, 4 इंचेस। सो इसको 4 इंच ही आएगा, इसका बैंड का हिस्सा भी 4 इंच ही आएगा। ये जो सेंटर पॉइंट लगाया है हमने निशान, इसका इस साइड पे 2 इंच एग्जैक्टली आना चाहिए और इस साइड पे भी एग्जैक्टली आना चाहिए। ये नहीं है कि इससे कम या ज़्यादा आ जाए, क्योंकि बैंड कॉलर में ये जो कॉलर वाले कॉलर होते हैं इनमें एग्जैक्टली सेम मेजरमेंट चाहिए, अदरवाइज़ ये ज़्यादा लूज़ लूज़ लगेगा तो अच्छा नहीं लगेगा। अगर आप बिल्कुल बिगनर हैं तो आप ऐसे भी कर सकते हो कि सुई धागा ले लो और कच्चा कर लो, फिर हम सीधा सिलाई मशीन पे जाके सिलाई लगा देंगे। जैसे इस पॉइंट को इसके साथ ही मैच होना है तो इसको हम ऐसे ओपन कर लेंगे और इसको इसके साथ सिलना है जिसमें बुकरम नहीं लगी, तो यहाँ पे हम सुई धागे से कच्चा कर लेंगे। फिर यहाँ पे आधा इंच का मार्जिन छोड़ के सिलाई मशीन पर जाकर स्टिच कर सकते हैं इजीली ऐसे। तो हमारा ये सिलते हुए इधर उधर नहीं भागेगा। और ये जो कच्चा किया होगा आप ये बाद में उधेड़ देना और ये बैंड ओवरलैप होने के लिए बाहर आ जाएगा। लग गया है तो अब इजीली स्टिच हो जाएगा। अब यहाँ से आपको पता है हाफ सिर्फ 4 इंच का ही मार्जिन छोड़ना है, तो अब इसके बाद 4 इंच देख लीजिए यहाँ आएगा, क्योंकि इसमें एग्जैक्टली सेम रखना होता है। इसको इसके साथ पॉइंट को मैच कर लो और फिर यहाँ पे ये जो नीचे वाला पार्ट है इस पे ऐसे ही कच्चा कर लीजिए। आएंगे यहाँ से हाफ इंच का मार्जिन छोड़ के आधे इंच का मार्जिन ऐसे छोड़ के पहले नीचे वाला बैंड को पूरा स्टिच कर लेंगे और फिर ऐसे ही यहाँ से इस पार्ट से यहाँ तक नीचे वाले बैंड को स्टिच कर लेंगे।
जैसे हमने यहाँ पे अभी कच्चा किया हुआ है तो इजी हो जाएगा। मैं इसी निशान के ऊपर एग्जैक्टली इसको सेम रख के फिर इसको स्टिच कर रही हूँ आधा इंच का मार्जिन छोड़ के। सेम ऐसे ही दूसरी साइड पे भी इसको स्टिच कर देंगे। जैसे ये यहाँ पे मैंने मार्किंग की थी, यहाँ से यहाँ तक इसको स्टिच कर देंगे। इस पूरे एक्स्ट्रा क्लॉथ को इस तरीके से अंदर की तरफ टर्न कर देंगे ताकि बिल्कुल फिनिश रहे, कुछ भी खराब ना दिखे। ऐसे दोनों साइड से चेक कर लेंगे कि सही साइड से भी सही लगे। थोड़ी सी फिनिशिंग में अगर कोई खराबी है तो ऐसे बिल्कुल टर्न कर लीजिए दोनों साइड से।
कर लिया है, इसके आगे ही कंटिन्यू करेंगे, सब कुछ अंदर की तरफ डाल देंगे एक्स्ट्रा क्लोथ, ऐसे सारा एक्स्ट्रा क्लोथ अंदर की तरफ डालते हुए। ये पार्ट आया जो खुला रहेगा, जैसे कि यहाँ पे कुछ भी नहीं है, नीचे कपड़ा नहीं है। तो अब क्या करेंगे, जो नीचे वाला हिस्सा है ये वाला, इसको इसी के जितना ऐसे फोल्ड करके सफाई से ऐसे मैच करेंगे। ये ध्यान से देखिएगा कि कैसे मैच करना है ताकि बहुत ही अच्छी सफाई आए। और ये हमारा बैंड बंद हो जाएगा। ऐसे ही लास्ट में सारा कपड़ा अंदर की तरफ डालते हुए इसको फिनिशिंग देकर पूरा ऐसे भी यहाँ से अंदर डालते हुए ऐसे करके stitch दे देंगे।
यहाँ पे आप ये देखिए पीछे का बैंड कितना प्यारा लग रहा है। यहाँ पे आप इस तरीके से बंद करने के लिए दो काज करके बटन लगा लो, वो भी अच्छे लगेंगे, या फिर हुक्काई लगा लो, या फिर टिच बटन लगा लो। अगर आप देखेंगे कि बैक साइड से कैसा लग रहा है, यहाँ पे ये फ्रंट है और यहाँ से ये बैक साइड है। यहाँ पे हम इसको टेक करने के लिए यहाँ पे काज लगा के भी बटन बना सकते हैं या फिर टिच बटन लगा सकते हैं। मैं यहाँ पर टिच बटन लगाऊंगी और डेकोरेट के लिए यहाँ पे दो बटन्स इसके बनवा के लगा देंगे हम कपड़े के।